अस्सलाम वालेकुम। आज हम देखने जा रहे हैं ग्लोबल वर्सेस local variables का प्रैक्टिकल। ठीक है, इससे पहले के लेक्चर्स में मैंने आपको इनका डिफरेंस जो है वो थ्योरेटिकल समझाया था कि थ्योरेटिकल इनमें क्या डिफरेंस है, और एज अ थ्योरी में, एज अ पॉइंट्स में मैंने हमने बात की थी इन दोनों के डिफरेंस पे। ठीक है, ग्लोबल और local variables के और ग्लोबल और लोकल स्कोप पे हमने बात की थी। अगर मैंने आप अगर आपने मेरा वो लेक्चर नहीं देखा तो इससे पहले आप वो लेक्चर देखें और उसके बाद इस लेक्चर पे आएँ ताकि आपको अच्छी तरह समझ आए। तो आज हम ग्लोबल और local variables का प्रैक्टिकल करने जा रहे हैं। ठीक है, तो अब आपके सामने मैंने कोड लिखा है और इस कोड को मैं स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। अब देखें, यहाँ पे मैंने एक फंक्शन बनाया है और फंक्शन से बाहर मैंने वेरिएबल ए को डिक्लेयर किया है। ठीक है, उसको वैल्यू मैंने असाइन किया है वैर ए ट्वेंटी फाइव। ठीक है, जो कि आप मेरी राइट साइड पे यहाँ ब्राउजर में देख रहे हैं। अब इसको मैं यहाँ पे कॉल कर रहा हूँ, ठीक है, फर्स्ट को। ठीक है, तो इस अगर मैं इसको सपोज कमेंट कर देता हूँ तो यहाँ पे ये गायब हो जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब है कि यही वैल्यू आपके पास जो फर्स्ट की वैल्यू है ये यहाँ राइट साइड पे शो हो रही है। ठीक है, तो अब ये आपके पास वैल्यू आ गई। ठीक है, अब आपने ये माइंड में रखना है कि ये मैंने फंक्शन के आउटसाइड ऑफ the function मैंने डिक्लेयर किया है और ये आपके पास global variable है। ठीक है, मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि जो आप global variable होता है उसको हम आउटसाइड the function declare करते हैं। ठीक है, ये बात आपने अपने माइंड में रख लेनी है। ठीक है, अब एक दूसरा मैंने वेरिएबल लिया है, ठीक है, लेट के नाम से, और उसको मैंने यहाँ पे प्रिंट करवा दिया है, let c is equal to variable c fifty five. ठीक है, ये मैंने एक दोबारा ये local variable, ये local variable है क्योंकि ये फंक्शन के अंदर मैं इसको आ, जो है डिक्लेयर कर रहा हूँ, तो ये local variable है। अब अगर मैं इसको प्रिंट करता हूँ, ठीक है, तो ये देखिएगा यहाँ पे आपके पास क्या है, ये आपके पास प्रिंट हो गया है सी फिफ्टी फाइव के नाम से। ठीक है, ये वैल्यू आप यहाँ पे देख रहे हैं जो यहाँ पे शो हो रही है। ठीक है, अब आगे, अब इसका मतलब है कि अब ये तो बात हो गई यहाँ पे। अब अगर दोबारा से मैं ए की वैल्यू प्रिंट करवाना चाहता हूँ, ठीक है, ए ट्वेंटी फाइव, ठीक है, अगर जो ए को मैं ऊपर डिक्लेयर कर चुका हूँ यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे इसको दोबारा प्रिंट करवा रहा हूँ, ठीक है, इस जगह पे, ठीक है, तो ये आया डिस्प्ले होता है या नहीं, ये देखें दोबारा यहाँ पे आके वैल्यू जो है वो प्रिंट हो गई है। ठीक है, यहाँ पे दोबारा वैल्यू आपके पास प्रिंट हो गई है जो कि global variable था। ठीक है, अब मैंने अब आगे बात करते हैं अब दूसरी बात की यहाँ पे मैं इसको रीडिक्लेयर कर रहा हूँ, मैं वेरिएबल ए को मैं रीडिक्लेयर कर रहा हूँ। पहले इसके पास वैल्यू थी ए ट्वेंटी फाइव, ठीक है, अब मैं ए को फोर्टी वैल्यू असाइन कर रहा हूँ, रीडिक्लेयर कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं देखता हूँ कि अब अगर मैं इसको प्रिंट करवाता हूँ, ठीक है, तो ये प्रिंट हो जाएगा। अब मुझे क्या न्यू वैल्यू क्या देगा, ठीक है, इसने मुझे न्यू वैल्यू जब मैंने प्रिंट किया तो न्यू वैल्यू इसने मुझे ए फोर्टी कहा, ठीक है। और यही बात जब मैंने आपको डिफरेंस बताने की कोशिश की थी वेरिएबल लेट और कांस्टेंट की, कि वेरिएबल को आप रीडिक्लेयर कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे जब आप इसको, जब आप वेर लेंगे तो वेर को आप रीडिक्लेयर कर सकते हैं, और ये वैल्यू आपके पास दोबारा आपके पास जो आपके पास रिसेंटली आप उसको जो असाइन करेंगे वो रिसेंटली रिसेंट वैल्यू आपको वहां पे प्रिंट होगी, ठीक है। अब अगर यहाँ पे मैं आ जाता हूं और यहाँ पे देखिएगा, अब अगर मैं सी को प्रिंट करवा रहा हूं, ठीक है, सी को मैं प्रिंट करवा रहा हूं, सी यहाँ पे प्रिंट नहीं हो रहा क्योंकि सी का स्कोप जो है वो फंक्शन क्या है, वो लोकल स्कोप है, ठीक है। ए को मैंने प्रिंट करवाया, ठीक है, तो ए आपके पास क्या हुआ, जो आपके पास यहाँ पे भी प्रिंट हो गया है, ठीक है, ऊपर की वैल्यू यहाँ पे जो हमने प्रिंट किया था वो यहाँ पे भी आपके पास प्रिंट हो गया है, लेकिन जो आपके पास सी है वो आपका आउटसाइड ऑफ फंक्शन जो आपके पास उसको बाहर आपके पास वो प्रिंट नहीं हो रहा, आपके पास उसकी वैल्यू आप उसको बाहर प्रिंट नहीं कर सकते, ठीक है। अब अगर एक और बात यहाँ पे मैं इसको लेट लेट कर रहा हूँ, ठीक है, ए को मैंने वेर था, यहाँ पे मैंने इसको लेट कह दिया है, ठीक है, तो आपके पास ये देखिए यहाँ पे साइड से गायब हो गया सारा कुछ, ठीक है। अब गायब हो गया, इसका मतलब क्या है, अब अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करता हूँ और ये देखिएगा ये 27 वैल्यू पे मैंने असाइन किया वैल्यू 27 लाइन पे, मैं राइट साइड पे जा रहा हूँ, इंस्पेक्ट कर रहा हूँ और कंसोल पे जा रहा हूँ, कंसोल कह रहा है 27 लाइन पे मुझे एरर दे रहा है कि A has already been declared, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ए जो है आप उसको दोबारा डिक्लेयर मतलब लेट को आप दोबारा डिक्लेयर नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस तरह ये आपके पास यहाँ पे एरर देगा, ठीक है। अगर मैं दोबारा इसको वेर कह दूंगा तो ये दोबारा से आपके पास सब वैल्यूज जो हैं वो आपके पास आ जाएंगी, ठीक है। और अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करूं जो सी है, ठीक है, 29, ये देखें 29 पे, अब अगर मैं इसको इंस्पेक्ट कर रहा हूं तो ये क्या कह रहा है मुझे, C is not defined, reference error, ठीक है। देखें 29 पे, 29 लाइन पे मुझे ये क्या एरर दे रहा है, C is not defined, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, कि सी को आपने डिफाइन नहीं किया। तो इसका मतलब है कि फंक्शन ये जो स्कोप है जो आपके लोकल है वो आपके पास फंक्शन के अंदर ही काम करता है, ठीक है। होपफुली आपको जो कंसेप्ट देने की मैं कोशिश कर रहा हूं वो आप समझ रहे होंगे।
अब आगे आ जाएं, अब देखें मैंने कहा था कि आप उसको दोबारा भी यूज़ कर सकते हैं, रिसाइकल कर सकते हैं आप उसको local variable को, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा ग्रेड्स की मैं जब बात कर रहा हूँ, अब ये देखें मैंने सी को यहाँ पे लिया, एक और फंक्शन बनाया, उसके अंदर मैंने ये वैल्यू असाइन की है सी नाइन हंड्रेड, ठीक है, लेट सी के नाम से। और अब अगर मैं इसको यहाँ पे कर रहा हूँ, प्रिंट कर रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे ये आपके पास प्रिंट नहीं हो रहा है, लेकिन यहाँ पे अच्छा लेट सी देखिएगा, अब अगर इसको मैं यहाँ पे वेयर कर देता हूँ, ठीक है, तो आपके पास क्या है, आपके पास जो ये देखिएगा, और इसको मैं यहाँ पे हटा देता हूँ, ठीक है, इसको मैं यहाँ पे हटा रहा हूँ, आपके पास क्या है यहाँ पे फिर आपके पास वैल्यू आ रही है, ठीक है, 900 आपके पास, तब आपके पास जब मैंने इसको कमेंट किया है, ठीक है, तो अब आपके पास यानी अब अगर यहाँ पे भी लेट हो, सपोज मैं यहाँ पे लेट करके देखता हूँ, ठीक है, लेट सी, तो लेट सी देखें, अब जो सी है वो मैंने अपने पूरे कोड में दो दफा यूज किया है मैंने। अब अब देखें 22 और 33 को आपने समझना है, 22 लाइन को और 33 लाइन को। 22 में भी मैंने लेट सी को वैल्यू असाइन की हुई है और लेट उसको लेट कहा हुआ है, ठीक है। 33 को भी आप मैंने यहाँ पे इसको रीडिक्लेयर किया हुआ है। वैसे तो ये है कि आप लेट को आप दोबारा डिक्लेयर नहीं कर सकते, ठीक है, लेकिन वैल्यू आप असाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको दोबारा से आ, जो है कर रहा हूँ। तो इसका मतलब ये है कि लोकल स्कोप का जो है, अब ये देखिए ये जो ये जो ये जो लेट सी की वैल्यू है ये इसी फंक्शन तक लिमिटेड है, ठीक है, और यहाँ पे आके जो है वो आपके पास प्रिंट नहीं हो रही। तो होपफुली आपको जो मैं कंसेप्ट देने की कोशिश की है ग्लोबल स्कोप और लोकल स्कोप की, आपको समझ आ चुकी होगी। और नेक्स्ट लेक्चर में भी हम फंक्शन स्कोप और ब्लॉक स्कोप पे बात करेंगे। इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। और आपको अगर मेरा लेक्चर अच्छा लगा तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और इस प्लेलिस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।